Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपको बताएंगे कि अपनी पतली आवाज़ को भारी कैसे करें। रुकिए, क्या आपका YouTube career इनकी आवाज़ की तरह डाउन है? क्या आपको कोई सीरियस नहीं ले रहा? क्या आपकी आवाज़ YouTube पर हवा की आवाज़ की वजह से दब जा रही है? तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे how to get pro in audio.
Yeah, they just wanna see me in the grave. Came out the law in the rave. Oh no, I can't wait.
तो वीडियो तो तुम प्रोफेशनल बना चुके हो, बट अगर तुम्हारी वीडियो में audio ही सही नहीं है तो तुम्हारी वीडियो का मैसेज ही खत्म हो गया ना। तो एकदम प्रोफेशनल audio के लिए हमें जानने होंगे 3 स्टेप्स: microphone, रिकॉर्डिंग, एडिटिंग। तो तुम्हें लगेगा audio को मास्टर करना बहुत ही हार्ड है, बट हाँ है तो, बट नहीं, एक बार सीखने की देर है, उसके बाद बहुत ही आसान है। तो आओ चलो, अरे चलो। बट सबसे पहले तो तुम इसी में खोए हो कि तुम्हारी वीडियोस के लिए बेस्ट माइक कौन सा रहेगा। तो माइक तो तुम्हें हर बजट में मिल सकता है, फ्री से लेकर 30, 40, 50 हजार रुपए तक। लैव माइक ये 800 से 1000 रुपए का आ जाता है और ये हर जगह यूज आ सकता है। इसकी कई हजार किलोमीटर वायर की मदद से तुम कैमरे से कितना भी दूर हो वहां पर भी शूट कर सकते हो। फिर आते हैं कंडेंसर माइक जो आते हैं 4-5 हजार रुपए में और वो वॉइस ओवर और गेमिंग के लिए यूज होते हैं। डायरेक्शनल माइक यूज होता है DSLR और व्लॉगिंग के लिए, जो कि तुम्हें 10 से 15 हजार रुपए तक का मिल जाएगा। और फिर आते हैं वायरलेस माइक जो कि तुम्हें 20 से 30 हजार रुपए के मिल जाएंगे और ये ज्यादातर इंटरव्यूज के लिए यूज होते हैं और इसे तुम कहीं पर भी यूज कर सकते हो। और माइक तो तुम्हें इससे भी महंगे मिल जाएंगे। बूम आर्म आता है जो कि मूवीज में यूज होता है और वो तुम्हें अराउंड, छोड़ो रहने दो, इसके बारे में बात ही नहीं करते हैं। तुम्हारा जो भी बजट है तुम वो ले सकते हो। और लैब माइक भी कोई बुरा माइक नहीं है, मैं यही यूज़ कर रहा हूँ अपने फ़ोन के साथ। बस वायर होती है इसमें 4 किलोमीटर की जो हमेशा उलझी रहती है, और ये फ़ायदा भी है और नुकसान भी। और तुम चाहो तो शुरुआत में सिर्फ इसे ही यूज़ कर सकते हो, या फिर फ्री में अपना फ़ोन यूज़ करो, या फिर तुम यूज़ कर सकते हो अपने फ़ोन का माइक। कोई भी अच्छा खासा फ़ोन है तुम्हारे पास तो उसका माइक यूज़ कर सकते हो जो कि ठीक ठाक होगा। और बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि मुंह के पास होना चाहिए वो, और तुम ऐसे हाथ में पकड़ के भी ईजिली वीडियो बना सकते हो। और तुम फ़ोन को वॉइस ओवर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आता है रिकॉर्डिंग वाला पार्ट। रिकॉर्डिंग में कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि माइक को जितना पास हो सके मुंह के उतना पास रखना है, जिससे audio बिल्कुल क्लियर आ सके और माइक इधर उधर की नॉइज़ कैप्चर ना करे। अब देखो, माइक को जितना दूर लेता जाऊंगा उतनी ख़राब हो जाएगी audio, और माइक को जितना पास ले आऊँगा उतनी ही मेरी audio क्लियर आएगी। उसके बाद ध्यान रखना है एको का। जितना छोटा रूम होगा उतनी ज़्यादा एको होगी, या फिर जिस रूम में ज़्यादा सामान नहीं होगा उसमें बहुत ज़्यादा एको होगी, जैसे किचन, स्टोर रूम, ऐसी जगह पर शूट ही मत करो। और याद रखो, एको को तुम audio में डाल तो सकते हो बट उसमें से उसको निकाल नहीं सकते। अब एको का मतलब तुम्हारी रिकॉर्ड हुई आवाज़ दीवार पर टकरा कर दोबारा रिकॉर्ड हो जा रही है। I think तुम समझ गए होंगे। तो उसी की वजह से होता है एको। audio वेवफॉर्म बचपन में तो पढ़ा होगा।
तो इसको कम करने के लिए रूम ऐसा चुनो जहां पर बहुत सारा सामान हो, जैसे कि बेड, सोफा, कुशन्स। और जिस रूम में तुम शूट करते हो वहां पर ऐसा कुछ नहीं है तो वहां पर पर्दे लगा दो, कुशन्स रख दो, तुम्हारे पास एक्स्ट्रा क्लॉथ पड़ा हो वो लगा दो, या फिर टावल भी तुम लगा सकते हो, जिससे एको बहुत कम हो जाएगी। तुम जहां पर रिकॉर्ड कर रहे हो उसके सामने लगा सकते हो, थोड़े से कैमरा के सामने मत लगा देना, कैमरा के पीछे और थोड़े से साइड्स में लगा सकते हो कुशन्स, जिससे थोड़ी एको कम हो जाएगी। उससे ये होगा तुम्हारी आवाज़ टकराने पर एब्जॉर्ब हो जाएगी और वो एको नहीं करेगा। या फिर सभी टेक यूट्यूबर्स की तरह तुम यूज़ कर सकते हो ये तुम्हें ऑनलाइन ईजिली मिल जाएगा और ये भी एको को थोड़ा कम कर देगा। Hello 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 guys, welcome back to my YouTube channel. Second tip, cooler और फैन थोड़ी देर के लिए बंद कर दो। पर ये सब तो कर लिया, अब उसके बाद बैकग्राउंड नॉइस का क्या करें? बैकग्राउंड नॉइस के लिए तुम अपने सारे बच्चे बंद कर दो और एसी सुला दो। बैकग्राउंड नॉइस के लिए तुम क्या कर सकते हो, अपने सारे एसी कूलर बंद कर दो, अपने बच्चे सुला दो, खिड़की दरवाजे गेट बंद कर दो और फिर तुम शांति से रिकॉर्ड कर सकते हो जब तक कि तुम्हारा घर मेन रोड पर नहीं है। और उसके बाद भी गाड़ियों की आवाज़ तुम्हें परेशान कर रही है तो मेरी तरह आधी रात में रिकॉर्ड करो एंड थोड़ा एनर्जी लाओ। अब तुम ऐसे बोलोगे कि आइए आज मैं आपको बताता हूँ कि अपनी आवाज़ कैसे रिकॉर्ड करें अच्छे से, वो भी एक प्रो लेवल पे। तो देखते रहिए इस वीडियो को लास्ट तक, आपको मम्मी की कसम लास्ट तक देखिएगा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर, एडिटिंग audio. अब आ गए हम नेक्स्ट स्टेप पर, यानी कि एडिटिंग। अब एडिटिंग के लिए हमें यूज करना होगा सॉफ्टवेयर। या तो तुम यूज कर सकते हो Premiere Pro, या फिर एक फ्री सॉफ्टवेयर है जो सभी यूज करते हैं, वो है audacity. तो सबसे पहले तुम्हें खोल लेना है audacity. इसके अंदर अपनी फाइल इंपोर्ट करो, इंपोर्ट। तो ये हमारे पास इंपोर्ट हो गई हमारी audio. अब audio रिकॉर्ड करते हुए तुम्हें ध्यान रखना है कि थोड़ा सा पार्ट छोड़ दो शुरू में जहां पर तुम्हारी नॉइस रिकॉर्ड हो जाए।
So this is the sample of Boya lav mic और इसकी वायर बहुत ही लंबी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबी।
और सबसे पहले इसको कंट्रोल ए दबा के सिलेक्ट कर लेंगे, जाएंगे इफेक्ट्स और करेंगे कंप्रेसर, और डिफॉल्ट वैल्यू जो भी है वही रहने दो और दबा दो ओके। अब ये थोड़ी सी तुम्हारी audio को बढ़ा देगा। तो इसके बाद हमें जाना है इफेक्ट्स और यहाँ पर इसको करना है नॉर्मलाइज, इसको भी डिफॉल्ट ही रहने देंगे। अब नॉर्मलाइज क्या करेगा, जहां पर तुम्हारी ज्यादा वॉल्यूम होगी और जहां पर कम होगी उसको बिल्कुल एक जितना कर देगा। अब audio के साथ साथ हमारी नॉइज भी बढ़ गई है, तो हम सिलेक्ट करेंगे नॉइसी पार्ट को और जाएंगे इफेक्ट्स में, जाएंगे नॉइज रिडक्शन में और यहाँ पर गेट नॉइज प्रोफाइल कर लेंगे। फिर दबाएंगे कंट्रोल ए और सारी audio को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर से दोबारा जाएंगे नॉइस रिडक्शन पर और तुम्हें यहाँ पर प्रीव्यू करके देख लेना है कि तुम्हारी audio सही आ रही है या नहीं। अगर तुमने इसको ज्यादा कर दिया तो बिल्कुल ऐसे हो जाएगी audio जैसे कोई रोबोट बोल रहा हो। तो यहाँ से तुम इसको एडजस्ट कर सकते हो। मैं हमेशा ऐसा करता हूँ कि ये 12 है, ये 6 है और ये 3 है, तो मैं इसको 10 कर दूंगा, इसको 5 कर दूंगा और इसको कर दूंगा 2।
So this is the sample of Boya lav mic.
अब तुम्हारी audio में से चली गई है नॉइस। अब इसमें थोड़ी सी बेस डालने के लिए जाएंगे दोबारा से इफेक्ट्स, फिल्टर, कर्व, इक्वलाइजेशन, और यहाँ पर तुम्हारा बार कुछ इस तरह होगा। बस इसको लेफ्ट को हल्का सा उठा दो और हल्का सा राइट वाले को भी उठा दो और अब प्रीव्यू करके देखो। ओके, अब audio तो बहुत अच्छी आ रही है बट हमारी वॉइस बहुत ज़्यादा हो गई है, तो इसको सिलेक्ट करके जाएंगे इफेक्ट्स, एम्पलीफाई और यहाँ से थोड़ा सा बार को नीचे कर देंगे -3। अब प्रीव्यू करता हूँ
So this is the sample of Boya lav mic.
और ये अब -6 से -3 को टच कर रहा है, तो बिल्कुल सही audio है, परफेक्ट। और इसको ओके कर देंगे। तो ये है हमारी पुरानी audio
So this is the sample of Boya lav mic और इसकी वायर बहुत ही लंबी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबी।
और ये है audio editing करने के बाद।
So this is the sample of Boya lav mic और इसकी वायर बहुत ही लंबी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा लंबी।
तो परफेक्ट audio करने के लिए तुम्हें रिकॉर्डिंग से ही ध्यान रख के चलनी है और तुम एडिटिंग में थोड़ा सा उसे अच्छा कर सकते हो बस। और एडिटिंग के लिए मैंने तुम्हें बता ही दिया है audacity में कैसे कर सकते हो, और Premiere Pro के लिए मैं एक प्रीसेट डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में से, सिर्फ उसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो अपनी audio पर और काम खत्म। तो ये सेम चीज़ तुम्हारी वहाँ पर भी हो जाएगी। अब मैं उसके लिए पूरा ट्यूटोरियल नहीं बना सकता और तुम्हारा भी काम आसान हो जाएगा, तो यूज़ कर लो उसे फ्री में। तो I think मैंने तुम्हारी आवाज़ को भारी बना दिया होगा, तो इसी बात पे एक लाइक और सब।